Hello guys, welcome back to huhuclub. आज मैं आप लोगों को biography और Rahul Gandhi Ji के बारे में बताना चाहता हूँ। ये biography मैंने बहुत सा रिसर्च करके बनाई है। एक से तीन वीडियोस भी देखे, कुछ स्टेटमेंट्स भी देखे, चेक किए और मैंने बनाई है। ये, ये हर एक पॉलिटिकल जर्नी के बारे में बताने जा रहा हूँ। उनके बॉर्न, उनका बॉटअप भी थोड़ा बहुत बताऊँगा, और एज वेल एज उनका मेन जो, अ, उनका कैरेक्टर नेम जो पप्पू करके उनको बुलाया जाता है ना, उस वो शुरू कहाँ से हुआ एंड अभी ख़त्म कैसे हुआ वो, ठीक है, उसको कैसे कॉर्नर कर दिया गया, वो जर्नी के बारे में मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। So please, this video would be a bit long, but you will got get to know more about Rahul Gandhi ji. ये देखिए तो आपको बहुत सी नॉलेज गेन होगी कि कोई भी पूछेगा ना कि आपको Rahul Gandhi Ji के बारे में कि ऐसे हैं वैसे हैं, तो you can give them answers. ठीक है, this video is very worth, watch this till the end and share it with the persons as well. अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए। So let me start, let me come to the point. Gandhi ji एक बहुत अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, जो गांधी परिवार है, जो हमारे नेहरू जी से लगता है। तो वहाँ पे उनके डैड का नाम है राजीव गांधी, मॉम का नाम है सोनिया गांधी और उनकी एक बहन है प्रियंका गांधी। ठीक है, and he was born in the year 19 June 1970 को उनका जन्म हुआ था। और उनकी स्कूलिंग हुई थी, स्टार्टअप उनकी स्कूलिंग किया था सेंट कोलंबिया दिल्ली में। लेटर उनको शिफ्ट कर दिया गया उत्तराखंड फॉर हायर स्टडीज़। ठीक है, उसके दौरान इंदिरा गांधी जी पर हमला हुआ और उनकी डेथ हो गई। आफ्टर विच, uh, उनको और उनकी बहन प्रियंका गांधी को they were forced to have home schooling due to security reasons. जब हालात ठीक हो गए then continued his studies in the Stevia school college में उनको दिल्ली में, यहाँ पे उन्होंने अंडर ग्रेजुएशन किया इन द ईयर 1989 में। 1989 में he did his under graduation. So उसके दौरान he had some plans of going to US and do some further studies. तो उनकी पढ़ाई हो रही थी यूएसए में, तो उस दौरान उनके डैड की डेथ हो गई। Rajiv Gandhi ji, who was our prime minister, he was been assassinated 1991 में उनका हुआ देहांत हुआ। तो at that time he was shifted for Florida में Rollins college he was shifted. तो वहाँ पे 1994 he got his BA degree. उसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज में उन्होंने पढ़ा, ट्रिनिटी कॉलेज में, एंड एमफिल की वहाँ पे। इंटरेस्टिंग बात यह है कि बिकॉज ऑफ सिक्योरिटी रीज़न उनका नाम राहुल विंसी के नाम से उनको यूनिवर्सिटी में बुलाया जाता था। विन को बहुत थ्रेट था उनके लाइफ को पहले से बहुत थ्रेट है, क्योंकि उनकी फैमिली में इंदिरा गांधी जी का देहांत हुआ है ऐसे ही, और राजीव गांधी जी का भी हुआ था, ही वाज असैसिनेटेड। तो ऐसे इस हिसाब से इनको बहुत थ्रेट था इनकी फैमिली को पहले से भी, because they have worked hard for our country, they, they, they have given us independence, a part of independence party this is. तो आफ्टर दिस उनकी स्टडीज कंप्लीट हो गई। So he started to become a professional technology. So he started his career there itself. He worked there for like, uh, 9 to 10 years. He planned to come back to India. तो उस टाइम पे 2004 में he came back to India और इंडिया में उन्होंने एक कंसल्टेंसी स्टार्ट की, कंपनी, खुद की कंपनी चालू की, जिसका नाम टेक्नोलॉजी कंसल्टेंसी सर्विसेज के नाम से रखा गया था। एट that टाइम ड्यू टू सम रीजंस और उसके family pressure might be he was like having some interest in political political background है यार, तो of course he will be interested. So he came into politics in 2004। At the same year वहाँ पे इलेक्शन, लोकसभा इलेक्शंस चल रहे थे। सभा की सीट में उन्होंने अमेठी में पहला कदम रखा, तो उस दौरान उन्होंने जीत लिया। वहाँ पे पहली उनकी जीत हुई एमपी के लोकसभा में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की पहली जीत हुई, जिसमें उन्होंने एक लाख वोट से जीत हासिल की। This is the political journey which started of Rahul Gandhi ji. ये पॉलिटिकल जर्नी स्टार्ट हुई 2004 से, जहाँ पे अमेठी में पहले उन्होंने लोकसभा की जीत हासिल की, वो भी एक लाख वोट से। At that time in 2006 he participated in his mom's rally, जो उन्होंने बहुत अच्छा मेहनत की, से उनकी मॉम को भी बहुत अच्छे वोट से उनकी जीत हासिल हुई थी। एट दैट मोमेंट 2007, 24 सितंबर 2007 में उनको कांग्रेस का प्रोमिनेंट फिगर माना गया and he was allotted as All India Congress के जनरल सेक्रेटरी और इंडियन यूथ कांग्रेस के मेंबर बने, सेक्रेटरी बने and NSUI National Students Union of India की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दी गई थी। At that moment he started getting the educated and qualified persons into Congress के अंदर। तो हाई राइज, इनका हाई राइज शुरू हुआ 2004 से। I will stop when he was resigned. उसके बाद मैं आप लोगों को पप्पू की स्टोरी बताने वाला हूँ, ठीक है। So guys please hold on. अगर बोर लगा है तो I am really sorry, I am just I am just a startup. तो अगर आप बोर हो रहे हैं वीडियो में तो ध्यान दीजिए। I will try to be more comfortable. In year 2009, 2009 में वापस से इलेक्शन हुए थे, लोकसभा इलेक्शंस हुए थे, जहां पर अमेठी की सीट में उन्होंने तीन लाख सत्तर हजार वोट से जीत हासिल की। फिर 2014 का इलेक्शन आया, उसमें उन्होंने वापस से वहां पे अमेठी में जीत हासिल तो की, but unfortunately BJP won, BJP came into power. तो 2019 का इलेक्शन जब आया था तो 2019 के इलेक्शन में ही lost the Amethi seat opposite to Smriti Irani ji, who is a BJP minister now. Wrestlers के काम हो रहे तो कुछ भी काम आई नहीं, वो तो वुमेन के राइट्स के लिए लड़ना चाहिए था उनको, तो कुछ काम आई नहीं। But she spoke a lot opposite to Rahul Gandhi ji, बात अच्छी कर लेती हैं, दैट्स नॉट एन इशू। तो 2019 में ऐसा हुआ कि after that, after he lost Amethi seats he was disappointed और उनको पता चल गया कि uh, मैं ही कारण हूँ कि जिस वजह से Congress party is lacking back. So he got to know, he got criticised by his own party members. बहुत से लोग उनको क्रिटिसाइज करने कर चुके थे और इसका मौके का फ़ायदा ऑपोजिशन बीजेपी पार्टी ने इतना ज़्यादा उठाया कि he he was like he completely resigned from this general secretary post, he resigned it और उनका डाउनफॉल हो गया फ्रॉम पॉलिटिक्स।
That was the end of his career ऐसे लग गया था कि उनका पॉलिटिक्स का करियर वाज लाइक फिफ्टीन ईयर्स और उनका डाउनफॉल हो गया। And the opposition wanted the same कि गांधी परिवार से नीचे उतर गए तो they have no one to मतलब ऑपोजिशन कोई नहीं रहेगा, अगर ये नहीं है तो कोई नहीं है। जब यही नहीं कर सकते तो दूसरा कोई उनको टक्कर दे नहीं सकता because they play religious politics not on the democratic basis. तो आप लोगों को भी पता होगा, आप लोग bjp के लाइकर्स होंगे तो भी आपको पता होगा कि they play religious politics and corruption तो है ही, both the parties do corruption. Simple इतना है कि they don't you get religious in between the politics, उतना ही अंतर है इन दोनों में। तो अभी तो इतना ही हुआ, उनका डाउनफॉल हो गया। Rahul Gandhi ji was disappointed and he got into a downfall, Amethi की सीट लॉस हो गई। तो अभी मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ, ये तो उनकी पॉलिटिकल जर्नी थी, अभी उनका अपराइज स्टार्ट होता है। कैसे वो एक बोलते हैं ना, हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, उस तरीके से कैसे आते हैं वो आपको आगे पता चलेगा।